नमस्कार दोस्तों। So friends, Madhya Pradesh NHM CHO के पोस्ट के लिए आप सभी लोगों का एग्ज़ाम 27 जून 2021 को आयोजित कराया गया था। इसका रिज़ल्ट वेबसाइट पर घोषित कर दिया गया। दोस्तों, आज का ये जो अपडेट है, जो इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिलने वाली है, अलग-अलग टेन कैंडिडेट्स के मेरे पास यहाँ पे रिज़ल्ट यहाँ पे अवेलेबल है और इसकी मदद से मैं आपको यहाँ पे बताऊँगा कि कितने MARKS पे कितनी यहाँ पे आपको रैंक दी गई। तो ये जानकारी प्रूफ के साथ आपको यहाँ पे मिलने वाली है। तो बिल्कुल यहाँ पे समय व्यर्थ नहीं करते, सीधे से बढ़ जाते हैं अपने पहले यहाँ पे जानकारी की ओर। तो दोस्तों, पहले CANDIDATE की आप लोग यहाँ पे डिटेल्स देख सकते हैं और ये जो CANDIDATE है ओबीसी कैटेगरी में आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे, लिखा हुआ है ओबीसी और ओबीसी में मेल ये CANDIDATE है। और बताना चाहता हूँ ओबीसी में मेल के लिए कुल मिला के यहाँ पे जो रिक्त पद थे 126 पद यहाँ पे शामिल किए गए थे। और ये जो CANDIDATE है इसने यहाँ पे जो ऑब्टेन किए MARKS, जो उसका यहाँ पे ऑनलाइन स्कोर है 79.77 यहाँ पे रहने वाला है। और इसकी कॉमन रैंक आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं, कॉमन MERIT RANK यहाँ पे बहुत ही अच्छी है, 79.77 MARKS पे 117 यहाँ पे इस CANDIDATE को कॉमन MERIT RANK मिली है ओबीसी मेल कैटेगरी के अंतर्गत। तो दोस्तों, इस CANDIDATE के बहुत ही अच्छे चांस हैं, इसको यहाँ पे सीट यहाँ पे मिल जाएगी। ये इसकी कॉमन MERIT RANK है, कुछ ना कुछ इसकी यहाँ पे कैटेगरी रैंक भी होगी, वो उससे यहाँ पे कम होगी। और यहाँ पे बहुत ही अच्छे चांस मैं आपको यहाँ पे कहूँगा 100% चांस यहाँ पे इस CANDIDATE के यहाँ पे रहेंगे, SELECTION यहाँ पे मिल जाएगा इतने रैंक पे, इतने MARKS पे। तो दोस्तों, ये तो था पहला CANDIDATE। अब बढ़ जाते हैं यहाँ पे दूसरे नंबर के CANDIDATE की डिटेल्स की ओर। बिल्कुल आप सभी लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये दूसरे CANDIDATE की यहाँ पे डिटेल है। और ये जो CANDIDATE है ईडब्ल्यूएस CANDIDATE है और मेल CANDIDATE यहाँ पर रहेगा ईडब्ल्यूएस में मेल में। और आप सभी लोग को बताना चाहता हूँ ईडब्ल्यूएस में मेल के लिए जो टोटल यहाँ पे जो सीट यहाँ पे निर्धारित की गई थी भर्ती विज्ञापन पे, वो थी 434। तो मेल के लिए ईडब्ल्यूएस में इतनी सीट है। और अंक आप सभी लोग यहाँ पे इसके देख सकते हैं, लिखा हुआ है यहाँ पे ऑब्टेन्ड MARKS 72.78 और कॉमन MERIT RANK आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं 546 यहाँ पे रहेगी। और जैसा कि मैंने आपको यहाँ पे बताया ईडब्ल्यूएस में मेल में यहाँ पे कुल मिला के 434 पद यहाँ पे हैं। और ये जो CANDIDATE है इसकी जो कॉमन MERIT RANK है 546 है। तो बहुत ही अच्छे बेहतरीन चांस मैं आपको यहाँ पे कहूँगा इसको यहाँ पे SELECTION मिल जाएगा। और यहाँ पे इसके MARKS भी यहाँ पे अच्छे हैं, MERIT RANK भी अच्छी यहाँ पे आई है। तो दोस्तों, ये तो था दूसरे नंबर का CANDIDATE। अब हम लोग यहाँ पे बढ़ जाते हैं तीसरे नंबर के कैंडिडेट्स की डिटेल की ओर।
तो दोस्तों बिल्कुल आप सभी लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये तीसरे नंबर के CANDIDATE की यहाँ पे डिटेल है और ये जो CANDIDATE है आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे ओबीसी कैटेगरी में और ओबीसी में ये मेल CANDIDATE है। और मैंने आपको यहाँ पे बताया भी कि ओबीसी में मेल CANDIDATE के लिए यहाँ पे 126 टोटल यहाँ पे पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई थी नोटिफिकेशन में। और ऑब्टेन्ड MARKS आप लोग यहाँ पे देख लें, यहाँ पे जो लिखा हुआ है 68.78 और 68.78 MARKS पे इस CANDIDATE की जो कॉमन MERIT RANK बनी यहाँ पे 1127 यहाँ पे रहने वाली है। तो 1127 यहाँ पे कॉमन MERIT RANK है और 126 यहाँ पे पोस्ट है। तो बेस्ट जो यहाँ पे 126 CANDIDATE है, अगर उसमें इस CANDIDATE का नाम यहाँ पे आ जाता है तो उसको यहाँ पे SELECTION यहाँ पे मिल जाएगा। और ये CANDIDATE के कॉमन MERIT RANK है, क्योंकि ये CANDIDATE है ओबीसी कैटेगरी में, तो इसकी यहाँ पे कैटेगरी रैंक भी कुछ ना कुछ यहाँ पे होगी, तो थोड़ी यहाँ पे कम यहाँ पे रैंक और होगी। तो इस CANDIDATE के भी यहाँ पे अच्छे चांस है SELECTION यहाँ पे इसको मिल सकता है। अब बढ़ जाते हैं अपने फोर्थ नंबर के CANDIDATE की डिटेल की ओर। तो दोस्तों बिल्कुल आप सभी लोग यहाँ पे देख सकते हैं, अगला जो यहाँ पे जो CANDIDATE है फोर्थ नंबर का यहाँ पे CANDIDATE है और ये जो CANDIDATE है ओबीसी कैटेगरी में है और ओबीसी में फीमेल यहाँ पे ये पोस्ट के लिए अप्लाई किया। और आप सभी लोग को बताना चाहता हूँ ओबीसी कैटेगरी में फीमेल के लिए जो भर्ती विज्ञापन में जो पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई, कुल मिला के तिरसठ पद है। बेस्ट जो यहाँ पे 63 कैंडिडेट्स हैं ओबीसी फीमेल में, उनको यहाँ पे SELECTION मिल जाएगा। और ये जो CANDIDATE है यहाँ पे इसके जो ऑब्टेन्ड यहाँ पे जो MARKS हुए हैं 51.74, तो थोड़े कम MARKS यहाँ पे इस CANDIDATE को यहाँ पे मिले हैं और कम MARKS की वजह से कॉमन MERIT RANK यहाँ पे ज़्यादा मिली है। और देख सकते हैं 6405 इतनी तो पोस्ट यहाँ पे यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। और देख सकते हैं फीमेल के लिए ओबीसी में तिरसठ पद हैं और कॉमन जो MERIT RANK है 6405 यहाँ पे रहने वाली है। तो थोड़े कम चांस मैं आपको यहाँ पे कहूँगा। और यहाँ पे अब बढ़ जाते हैं अपने अगले CANDIDATE की ओर। तो दोस्तों बिल्कुल आप सभी लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये फिफ्थ नंबर के CANDIDATE की डिटेल है और कैटेगरी आप सभी लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं। ये जो CANDIDATE है शेड्यूल कास्ट में है और शेड्यूल कास्ट में मेल CANDIDATE यहाँ पे रहने वाला है। और दोस्तों आप सभी लोग को बताना चाहता हूँ शेड्यूल कास्ट में मेल CANDIDATE के लिए टोटल यहाँ पे जो सीट है 177 यहाँ पे रहने वाली है। कुल मिला के 177 पद यहाँ पे रहेंगे। और CANDIDATE ने यहाँ पे जो ऑब्टेन किए MARKS यहाँ पे देख सकते हैं 45.64, तो थोड़े कम MARKS यहाँ पे ये रहेंगे और कम MARKS हैं। और MERIT RANK आप लोग यहाँ पे देख लें, ज़्यादा MERIT RANK यहाँ पे मिली है 9601, तो इतने पे यहाँ पे देखिए SELECTION यहाँ पे नहीं हो सकता।
सीट्स यहाँ पे जो है टोटल 177 है शेड्यूल कास्ट मेल के लिए और 9601 यहाँ पे कॉमन MERIT RANK है। क्योंकि ये जो CANDIDATE है शेड्यूल कास्ट कैटेगरी में है तो इसकी कुछ ना कुछ कैटेगरी रैंक भी होगी। तो वो दोस्तों यहाँ पे देखिए इससे थोड़ी कम होगी, फिर भी यहाँ पे इस CANDIDATE को यहाँ पे नहीं मिलेगा क्योंकि MARKS यहाँ पे बहुत ही कम है और सीट्स भी यहाँ पे काफ़ी यहाँ पे लिमिटेड यहाँ पे रहेगी। तो थोड़े कम चांस मैं आपको यहाँ पे कह सकता हूँ इस CANDIDATE के लिए। अब दोस्तों बढ़ जाते हैं अपना जो अगले CANDIDATE की जो डिटेल है। तो दोस्तों बिल्कुल आप सभी लोग यहाँ पे देख सकते हैं सिक्स्थ नंबर का ये CANDIDATE की डिटेल है और शेड्यूल कास्ट में फीमेल ये CANDIDATE है। और आप सभी लोगों को बताना चाहता हूँ शेड्यूल कास्ट में फीमेल कैंडिडेट्स के लिए जो नोटिफिकेशन में जो सीट्स यहाँ पे जो निर्धारित की गई मात्र यहाँ पे 89 यहाँ पे रहेंगी। 89 सीट यहाँ पे है शेड्यूल कास्ट फीमेल CANDIDATE के लिए और ऑब्टेन्ड MARKS आप लोग CANDIDATE के देख सकते हैं 44.63 इस CANDIDATE ने MARKS यहाँ पे ऑब्टेन किए हैं और कॉमन जो MERIT RANK है 10,360 यहाँ पे रहेगी। तो यहाँ पे मैं कहूँगा कि थोड़े कम MARKS यहाँ पे इस CANDIDATE को यहाँ पे मिले हैं और यहाँ पे इसकी रैंक यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा है। सीट यहाँ पे देखिए बिल्कुल यहाँ पे लिमिटेड है, 89 पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई शेड्यूल कास्ट फीमेल के लिए और रैंक जो है 10,360 यहाँ पे रहेगी। तो थोड़े कम चांस यहाँ पे कह सकते हैं इस CANDIDATE को यहाँ पे बहुत ही कम चांस है SELECTION मिलने का। अब दोस्तों यहाँ पे बढ़ जाते हैं अपना सेवेंथ नंबर का वो जो CANDIDATE है। तो दोस्तों बिल्कुल आप सभी लोग यहाँ पे देख सकते हैं सेवेंथ नंबर की कैंडिडेट्स की यहाँ पे डिटेल आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये जो CANDIDATE है शेड्यूल कास्ट कैटेगरी में है और मेल CANDIDATE. और जैसा कि मैंने आपको यहाँ पे इससे पहले भी बताया, टोटल जो सीट यहाँ पे जो निर्धारित है शेड्यूल कास्ट मेल के लिए भर्ती विज्ञापन में कुल मिला के 177 यहाँ पे पद है, 177 टोटल यहाँ पे पोस्ट है शेड्यूल कास्ट मेल के लिए। और इस CANDIDATE ने 44.63 MARKS यहाँ पे ऑब्टेन किए और 44.63 MARKS पे 10,399 यहाँ पे कॉमन MERIT RANK यहाँ पे इस CANDIDATE को दी गई। तो कम यहाँ पे थोड़े MARKS यहाँ पे कह सकते हैं, कम यहाँ पे इस CANDIDATE ने MARKS यहाँ पे ऑब्टेन किए हैं और रैंक भी काफ़ी ज़्यादा मिली है। सीट्स यहाँ पे देखिए लिमिटेड है, बहुत ही कम चांस यहाँ पे कहूँगा कि इसको यहाँ पे SELECTION यहाँ पे मिल जाए। और दोस्तों आप सभी लोग को बताना चाहता हूँ यहाँ पे शेड्यूल कास्ट कैटेगरी में आप सभी लोगों को काफ़ी अच्छे कैंडिडेट्स ने यहाँ पे परफॉर्म किया है और ओबीसी कैटेगरी में भी काफ़ी कैंडिडेट्स ने अच्छा यहाँ पे स्कोर यहाँ पे किया है। तो दोनों कैटेगरी के लिए यहाँ पे कट ऑफ यहाँ पे ज़्यादा हाई देखने को मिलेगा और अच्छे MARKS यहाँ पे अंक यहाँ पे प्राप्त किए हैं इन दोनों कैटेगरीज में, ऐसा मैंने यहाँ पे देखा है।
अब दोस्तों आठवें नंबर का ये जो कैंडिडेट है इसकी डिटेल देख सकते हैं। ओबीसी में मेल कैंडिडेट है, ओबीसी में मेल के लिए 126 पद हैं और ये जो कैंडिडेट है इसने जो अंक प्राप्त किए हैं 61.91 यहाँ पे रहेंगे। कॉमन MERIT RANK भी आप लोग देख सकते हैं 2518 यहाँ पे रहेगी। सीट्स यहाँ पे दोस्तों मात्र यहाँ पे 126 है, चूँकि ये जो कैंडिडेट है ओबीसी कैटेगरी में है तो ओबीसी में कैटेगरी रैंक यहाँ पे कुछ ना कुछ यहाँ पे होगी, तो इसके यहाँ पे थोड़े बहुत यहाँ पे चांस यहाँ पे कह सकते हैं इस कैंडिडेट को यहाँ पे SELECTION मिल सकता है। अगर बेस्ट 126 CANDIDATE में इसका नाम यहाँ पे आ जाता है और बिल्कुल इसको यहाँ पे SELECTION यहाँ पे मिल जाएगा। अब दोस्तों बढ़ जाते हैं अपने नाइन्थ नंबर के कैंडिडेट की ओर। तो बिल्कुल आप सभी लोग यहाँ पे देख सकते हैं नाइन्थ नंबर का ये जो कैंडिडेट है ओबीसी में मेल कैंडिडेट है और बताया भी मैंने कि ओबीसी में मेल कैंडिडेट्स के लिए 126 यहाँ पे पद है और ये जो कैंडिडेट हैं 63.94 इस कैंडिडेट्स ने अंक यहाँ पे प्राप्त किए हैं और कॉमन जो MERIT RANK है यहाँ पे देख पा रहे होंगे 1964 यहाँ पे रहेंगी और बेस्ट अगर 126 कैंडिडेट्स में ये कैंडिडेट अगर यहाँ पे शामिल हो जाता है तो इसको यहाँ पे SELECTION यहाँ पे मिल जाएगा। अब बढ़ जाते हैं अपने दसवें नंबर के कैंडिडेट की ओर। तो बिल्कुल देख सकते हैं आखिरी ये जो कैंडिडेट है ये ओबीसी में है, दसवें नंबर का ये कैंडिडेट यहाँ पे रहेगा। ओबीसी में फीमेल ये कैंडिडेट है और यहाँ पे जो कैंडिडेट ने ऑब्टेन किए MARKS, अच्छे MARKS यहाँ पे प्राप्त किए हैं, देख सकते हैं 77.15 यहाँ पे कैंडिडेट्स ने MARKS यहाँ पे ऑब्टेन किए और कॉमन MERIT RANK आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं बेहतरीन यहाँ पे दी गई और अंडर 200 में इनकी यहाँ पे कॉमन MERIT RANK है 197 इनको यहाँ पे कॉमन MERIT RANK यहाँ पे दी गई। और ये दोस्तों ओबीसी में फीमेल कैंडिडेट है तो ओबीसी का मतलब ये रिजर्व कैटेगरी की हैं, तो यहाँ पे इनकी कुछ ना कुछ ओबीसी में भी यहाँ पे MERIT यहाँ पे रैंक होगी, कैटेगरी रैंक होगी और यहाँ पे इससे कम ही वो रैंक आपको वहाँ पे देखने को मिलेगी, तो इनके यहाँ पे अच्छे चांसेस हैं। और ओबीसी में फीमेल के यहाँ पे तिरसठ पद यहाँ पे रहेंगे। बेस्ट अगर 63 कैंडिडेट्स में इनका नाम यहाँ पे आ जाता है और इनको बिल्कुल यहाँ पे SELECTION यहाँ पे दे दिया जाएगा। तो बिल्कुल 10 कैंडिडेट्स के मैंने आप लोगों को MARKS बताए और कॉमन MERIT RANK बताई और आप सभी लोगों को आइडिया मिल गया होगा कितने MARKS पे कितनी MERIT RANK कैंडिडेट्स को यहाँ पे प्रोवाइड कराई गई। और एक आइडिया आप सभी लोगों को ये भी मिला होगा कि जितने अच्छे आप लोगों के MARKS हैं उतनी अच्छी आप लोगों को यहाँ पे MERIT RANK दी गई और उतने ही चांसेस आप लोगों के यहाँ पे बढ़ जाएंगे। जितने अच्छे MARKS हैं, जितने आपके यहाँ पे अच्छी MERIT RANK है, तो उतने ही चांस आप लोगों के यहाँ पे बढ़ेंगे कि आपको यहाँ पे SELECTION यहाँ पे मिल जाएगा।
और दोस्तों काफ़ी कैंडिडेट्स को यहाँ पे एक समस्या यहाँ पे आ रही है कि MARKS यहाँ पे कम मिले हैं और काफ़ी कैंडिडेट्स का मानना है कि आंसर की जब यहाँ पे चेक की तो अच्छे MARKS यहाँ पे आ रहे थे और जब यहाँ पे देखिए रिज़ल्ट आया तो यहाँ पे MARKS यहाँ पे कम हो गए। काफ़ी CANDIDATE बोला है कि हमारे 10 नंबर यहाँ पे कम हुए हैं, काफ़ी कैंडिडेट्स यहाँ पे बोला है हमारे 15 नंबर यहाँ पे कम हुए हैं। तो आप सभी लोग को बताना चाहता हूँ NORMALISATION के मेथड को यहाँ पे अप्लाई करके MARKS को यहाँ पे ऑब्टेन किया गया है। और NORMALISATION का मतलब यह है कि दो शिफ्ट यहाँ पे आयोजित कराई गई थी, शिफ्ट वन और शिफ्ट टू, दोनों शिफ्ट के एग्ज़ाम के लेवल को इक्वल यहाँ पे किया गया। और जैसा कि आप सभी लोग को बताना चाहता हूँ कि एग्ज़ाम जो यहाँ पे हुआ फर्स्ट शिफ्ट का, ये काफ़ी यहाँ पे इजी था और सेकंड शिफ्ट का जो यहाँ पे एग्ज़ाम हुआ वो देखिए यहाँ पे ये थोड़ा एज़ कंपैरिजन फर्स्ट शिफ्ट में यहाँ पे थोड़ा टफ था। तो दोनों के एग्ज़ाम के लेवल को यहाँ पे इक्वल यहाँ पे किया गया और ऐसा नहीं है कि शिफ्ट टू के कैंडिडेट्स के साथ यहाँ पे अन्याय किया जाएगा कि शिफ्ट वन का एग्ज़ाम यहाँ पे सरल आ गया। और दोस्तों आप सभी लोग को बताना चाहता हूँ NORMALISATION का ये जो मेथड है काफ़ी अलग-अलग चीज़ों पे डिपेंड ये करता है। जैसे कि आप सभी को बताना चाहता हूँ कौन सी शिफ्ट यहाँ पे दोस्तों हार्ड थी, तो इस पे भी NORMALISATION यहाँ पे डिपेंड करता है। इसके साथ साथ कितना एक्यूरेसी से आप लोगों ने यहाँ पे आंसर्स को यहाँ पे मार्क किया, तो इस पे भी यहाँ पे ये डिपेंड करेगा। कितनी शिफ्टों में ये एग्ज़ाम यहाँ पे आयोजित कराया गया, इसका भी यहाँ पे फ़र्क पड़ता है। कितने क्वेश्चंस आप लोगों से यहाँ पे रॉन्ग पूछे गए, इस चीज़ का भी दोस्तों यहाँ पे फ़र्क पड़ता है NORMALISATION पे। टोटल कितने कैंडिडेट्स यहाँ पे अपीयर हुए, कितने कैंडिडेट्स ने परीक्षा दी, यहाँ पे यहाँ पे दोस्तों इस चीज़ों का जो है इफेक्ट यहाँ पे NORMALISATION के मेथड पे यहाँ पे पड़ता है। और भी अलग-अलग फैक्टर्स यहाँ पे रहते हैं और फिर जो है NORMALISATION यहाँ पे कर दिया जाता है। लेकिन दोस्तों एक छोटी सी बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, NORMALISATION के मेथड में किसी के साथ भी भेदभाव यहाँ पे नहीं किया जाता, सबके लिए ये यहाँ पे इक्वल रहता है। किसी के MARKS यहाँ पे जो है बढ़ते हैं, किसी के MARKS यहाँ पे घटते हैं और दोनों शिफ्ट के लेवल को यहाँ पे इक्वल यहाँ पे किया जाता है और यहाँ पे NORMALISATION आपको MARKS दे दिए जाते हैं। तो ये छोटी सी जानकारी मैंने यहाँ पे कवर की। उम्मीद करता हूँ अपडेट आप सभी लोग को यहाँ पे मिल गया होगा, कुछ ना कुछ जानकारी आपको यहाँ पे समझ में आ गई होगी। लाइक कर दें इस वीडियो को, सबसे पहले इस वीडियो को यहाँ पे लाइक करें, इस मेहनत को लाइक जरूर करें और MP NHM CHO हर एक अपडेट आगे भी इसी तरीके से चाहते हैं तो अभी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कोई भी जानकारी अब आपसे यहाँ पे छूटना नहीं चाहिए तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक करें। मध्य प्रदेश NHM CHO हर एक इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से आगे भी पाते रहते। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much.